दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्केट स्ट्रक्चर्स के बारे में कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ मार्केट जो हैं इकोनॉमिक्स में हम कौन-कौन से पढ़ते हैं। तो आप लोगों ने सुना होगा perfectcompetition, आपने सुना होगा monopolisticcompetition, monopoly आपने सुना होगा, oligopoly सुना होगा, duopoly सुना होगा, monopsony सुना होगा। तो अगर तो आप इकोनॉमिक्स ऑप्शनल के स्टूडेंट हो तो आपको ये जो चीज़ें हैं बहुत ही डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आपका इकोनॉमिक्स ऑप्शनल नहीं है तो जस्ट एक बेसिक डेफिनेशन आपने याद रखनी है कि ये जो मार्केट स्ट्रक्चर्स हैं इसके क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं और इनके क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं। ठीक है, जैसे सपोज करो कि प्रीलिम में क्वेश्चन आ गया कि perfectcompetition जो मार्केट है इसके क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं। ठीक है, तो ये चार पॉइंट्स आपके पास, बस इसको आपने याद रखना है, आपकी डेफिनेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। देखो, सबसे पहले perfectcompetition वाला मार्केट, ये कैसा मार्केट है? तो एक ऐसा मार्केट जहाँ पे large number of buyers and sellers हैं, एक ऐसा मार्केट जहाँ के जो प्रोडक्ट्स हैं वो आइडेंटिकल है, एक जैसे हैं, एक ऐसा मार्केट जहाँ पे जो सेलर है, जो बेचने वाला है, उसके पास फ्रीडम है कि वो उस मार्केट में एंटर कर सके और वहाँ से एग्जिट कर सके। एक ऐसा मार्केट है जिसका डिमांड कर्व जो है वो इलास्टिक है, उसको हम perfectcompetition कहेंगे। अब देखो, इस लाइन का तो मतलब आपको पता है, ये सिंपल ही है कि large number of buyer sellers, दूसरा पॉइंट भी क्लियर है, एक जैसे प्रोडक्ट होने चाहिए, तीसरा भी पॉइंट क्लियर है। ये चौथा जो है इलास्टिक डिमांड का क्या मतलब हुआ? देखो, इलास्टिक डिमांड का मतलब क्या हुआ कि अगर प्राइसेस में थोड़ा सा भी चेंजेस हुआ तो डिमांड के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, और सिंपल लॉ ऑफ डिमांड क्या है, अगली क्लास में हम पढ़ेंगे। लॉ ऑफ डिमांड सिंपल क्या कहता है कि जैसे जैसे प्राइसेस आपके बढ़ेंगे, जैसे जैसे आपके प्राइसेस बढ़ेंगे क्वांटिटी डिमांडेड कम हो जाएगी, और जैसे जैसे प्राइसेस कम होंगे क्वांटिटी डिमांडेड ज़्यादा हो जाएगी। तो perfectcompetition में जो डिमांड कर्व है ये इलास्टिक होता है। That means कि अगर आपने प्राइसेस में थोड़ा सा भी ऊपर नीचे कुछ किया तो इसमें डिमांड के ऊपर काफ़ी इंपैक्ट पड़ता नज़र आएगा। अच्छा, ये तो ये इसके फीचर्स हो गए, एलिमेंट्स हो गए, इन सभी को अगर आप कंबाइन करके एक जगह अगर रखोगे तो ऐसा जो मार्केट बनेगा उसको perfectcompetition कहेंगे। एग्जाम्पल क्या होगा? तो देखो, रियल सेंस में ऐसा कोई एग्जाम्पल है नहीं, लेकिन इसके बहुत नियर क्लोज अगर कोई एग्जाम्पल अगर आप कंसिडर करना चाहो तो एग्रीकल्चरल गुड्स का एग्जाम्पल, मतलब सब्जी मंडी का जो एग्जाम्पल है उसको आप कंसिडर कर सकते हो perfectcompetition का एग्जाम्पल। इसमें थोड़ा फिट करके हम देखते हैं कि क्या ये जो सब्जी मंडी का एग्जाम्पल है यहाँ पे फिट बैठता है कि नहीं बैठता है। देखो, सबसे पहले large number of buyer sellers, किसी मंडी में चल जाओ, बहुत सारे लोग रेहड़ियाँ लगा के बैठे होते हैं वहाँ पे, क्या उनके प्रोडक्ट एक जैसे होते हैं? तो ऑलमोस्ट एक जैसे ही होते हैं। कोई भी एग्जाम्पल ले लो, अगर आलू लोग बेच रहे हैं तो आलू के अलग-अलग वैरायटीज़ हो सकती है, लेकिन उस अलग-अलग वैरायटीज़ की सेम वैरायटी जो सभी के पास तो एक जैसी होगी, जैसे मान लो कि कोई बंदा आलू की ए वैरायटी बेच रहा है, ठीक है, और ये जो ए वैरायटी है ये पाँच लोग मिलके बेच रहे हैं, वैरायटी तो सेम ही है ना, आइडेंटिकल हो गया। ऐसे अगर हम बात करें तो वहाँ पे फ्रीडम है कि वहाँ पे आप एंट्री कर सको, एग्जिट कर सको। अगर आपको सब्जी सब्जी बेचने का मन है, रेडी खरीदो और चले जाओ वहाँ पे, ठीक है। अगर प्रॉफिट नहीं हो रहा तो छोड़ के आ जाओ। और ऐसे ही डिमांड कर्व इलास्टिक है, तो देखो ये वाला एग्जाम्पल कंसिडर करो, आइडेंटिकल प्रोडक्ट है, ठीक है, ये बीस रुपये किलो बेच रहा है, एक ने बेचा तीस रुपये किलो, तो क्या तीस रुपये किलो से लोग खरीदेंगे? नहीं, सीधा इधर भागेंगे। इसका मतलब डिमांड कर्व जो है वो इलास्टिक है। तो ये आपका पहला मार्केट हो गया, that is perfectcompetition. अब हम देखते हैं monopoly क्या होता है। तो ये देखो इस टर्म से तो आप फेमिलियर होंगे कि monopoly क्या होता है। तो monopoly में क्या है कि एक ही सेलर है, ठीक है। सबसे पहले आपने याद रखना है सिंगल सेलर, तो एक ही सेलर है, आपने याद रखना है, उसको हम क्या कहते हैं, monopoly कहते हैं। और इसके अलावा ये जो भी प्रोडक्ट ये बेच रहा है उसका कोई भी क्लोज सब्सटीट्यूट नहीं है, ये जो कुछ भी बेच रहा है उस, उसके जैसा मिलता जुलता कोई भी चीज़ मार्केट में नहीं है, ठीक है। तीसरा आपने याद रखना है कि एंट्री में बहुत रिस्ट्रिक्शन है, यहाँ पे आप इजीली एंटर यहाँ पे नहीं कर सकते हो, इनफैक्ट नहीं ही कर सकते हो, और एग्जिट करना भी बड़ा मुश्किल है, ठीक है। और at the same time price discrimination यहाँ पे होगा, तो ऑब्वियस सी बात है एक ही सेलर है, वो तो डिस्क्रिमिनेशन करेगा ही। अब इसका एग्जाम्पल क्या कंसिडर करें, एग्जाम्पल आप कंसिडर कर सकते हो इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे इसका एग्जाम्पल कंसिडर किया जा सकता है। कुछ हद तक आप कह सकते हो कि monopoly में शायद ये ना आए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है वो प्राइवेटाइज मतलब कि आज के टाइम में हो रही है, लेकिन but still for larger purpose अगर हम देखें तो ये जो यहाँ पे एग्जाम्पल है ये फिट बैठता है इधर। ऐसे अगर हम बात करें monopolisticcompetition, तो monopolisticcompetition क्या है? तो अगेन इसके अगर हम एलिमेंट्स की बात करें, देखो ऐसी इसकी कोई सिंगल ऐसी डेफिनेशन नहीं है कि एक लाइन में इसको हम डिफाइन कर दें, बहुत सारी चीज़ों को कंबाइन करके एक मार्केट फॉर्म जो बनता है उससे ये डेफिनेशन बन रही है। तो monopolisticcompetition वाला मार्केट कैसा होगा? तो देखो यहाँ पे large number of buyers and sellers होंगे, no doubt large number of buyers and sellers हैं, लेकिन अगर हम कंपेयर करें perfectcompetition के मुकाबले में वहाँ से थोड़ा सा कम होंगे, ओबियस सी बात है। प्रोडक्ट जो है वो सिमिलर है लेकिन आइडेंटिकल नहीं है, ये डिफरेंस है। जो हमने perfectcompetition देखा वहाँ पे जो प्रोडक्ट थे वो आइडेंटिकल थे, एक ही जैसे थे, लेकिन यहाँ पे सिमिलर हैं, यहाँ पे सिमिलर हैं, बिल्कुल आइडेंटिकल, कॉपी पेस्टेड नहीं है, ठीक है। फिर अगर हम यहाँ पे बात करें तो एंट्री और एग्जिट पे यहाँ पे कोई भी रोक टोक नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें एंट्री इतनी आसान भी नहीं है, रोक टोक जरूर नहीं है लेकिन इतनी आसान भी नहीं है। ये सभी पॉइंट को हम यहाँ पे देखेंगे कि इन पॉइंट्स का क्या मतलब हुआ जब हम इसका एग्जाम्पल कंसीडर करेंगे। और यहाँ पे बहुत सारा पैसा खर्च किया जाता है ऐड पे, ठीक है। तो अगर आप इन सभी चीज़ों को अगर कंबाइन करोगे तो जो मार्केट बनेगी उस मार्केट को हम कहेंगे monopolisticcompetition. एग्जाम्पल क्या कंसीडर करें, टूथपेस्ट, सोप का एग्जाम्पल कंसीडर कर सकते हो, बिस्किट का एग्जाम्पल कंसीडर कर सकते हो। बिस्किट पता है ना आपको, तो आज के टाइम एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है, तो एक पंडित जी हैं, उनसे कोई बच्चा पूछता है कि बिस्किट खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए, तो वो बोलते हैं कि बिस्किट होता है विश किट, विश का किट, तो जिस किट में विश है उसको बिस्किट कहते हैं। बिस्कूट, जिसमें विश कूट कूट के भरा है वो बिस्कुट होता है।
तो देखो बिस्किट का एग्जांपल कंसिडर करो, टूथपेस्ट का एग्जांपल करो, सोप का एग्जांपल अगर हम कंसिडर करें, ये सारे के सारे किसके एग्जांपल है, monopolisticcompetition के एग्जांपल है। अब देखो इन सभी पॉइंट्स को थोड़ा सा हम देखें, तो टूथपेस्ट का एग्जांपल अगर हम कंसिडर करें या सोप का एग्जांपल कंसिडर करें, आप किसी भी ग्रोसरी की दुकान पे जाना, टूथपेस्ट और सोप के आपको बहुत सारे एग्जांपल्स मिल जाएंगे, ठीक है। सौ किस्म के आपको टूथपेस्ट, सौ किस्म के आपके सोप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ऐसे अगर हम बात करें तो ये देखने में तो एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन क्या ये आइडेंटिकल हैं? आइडेंटिकल तो बिल्कुल भी नहीं है, तो बिल्कुल बात सही है। और ये तो बहुत से थोड़े टेक्निकल ये टर्म्स हो गए और इस पर बहुत ज़्यादा हमें चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये सेलिंग कॉस्ट, आपने देखा होगा कि टीवी पे, न्यूज़पेपर में ये कितना ऐड चलाते हैं ताकि अपने ब्रांड को ये बहुत ज़्यादा प्रमोट कर सके। अब हम देखते हैं oligopoly क्या होती है। तो इसकी डेफिनेशन पेपर में पूछी जा सकती है, oligopoly क्या होता है। तो oligopoly का सिंपल सा मतलब होता है जहाँ पे सिर्फ कुछ कंपनीज ही हैं, ठीक है। तो ये एक ऐसा मार्केट फॉर्म है जहाँ पे जो सेलर्स हैं वो बहुत कम हैं, सेलर्स बहुत कम हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, सीमेंट इंडस्ट्री हो गया, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गया। तो ऑटोमोबाइल कंपनीज कितनी हैं, मतलब हज़ारों में तो नंबर्स हैं नहीं, मतलब हार्डली हंड्रेड्स में इनके एग्जाम्पल्स हो गए। ऐसे अगर हम बात करें इनके फीचर्स क्या हो सकते हैं, तो oligopoly का मतलब ही होता है जहाँ पे जो सेलर्स हैं वो बहुत कम हैं, ठीक है। और एक फीचर आपने याद रखना है कि अगर इन्होंने प्राइस में थोड़ा सा भी चेंज किया तो जो इनके एंड रिजल्ट्स होंगे, मतलब कि जो इसका डिमांड कर्व होगा उस पर इम्पैक्ट पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि प्राइसेस में जो भी चेंज आएगा तो इनके जो कॉम्पिटिटर है, ठीक है, उनको गेन हो सकता है, उनको लॉस हो सकता है। फिर एंट्री में थोड़ा सा बैरियर है, यहाँ पे एंट्री में थोड़ा सा बैरियर है। तो आप समझो, देखो एंट्री में कैसे कैसे बैरियर होगा। ये जो मार्केट सिस्टम है इसको आप दो तरीके से समझो। पहली बात तो यहाँ पे जो चीज़ें बन रही है, ठीक है, वो हाई एंड टेक्नोलॉजी से चीज़ें बन रही है, तो नए प्लेयर के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, इस तरीके से आप समझ सकते हो। दूसरा कि इस सिस्टम में यहाँ जाते जाते एक कार्टल बन जाता है, ठीक है, आपने ये शब्द याद रखना है, कार्टल। कार्टल का क्या मतलब होता है, ग्रुप बनाना, ठीक है। तो अब देखो सीमेंट कंपनीज कितनी हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं है। अब इनको पता है अगर मान लो कि दस सीमेंट कंपनीज है तो ये लोग क्या करेंगे, आपस में एक ग्रुप बना लेंगे, ठीक है। अब इस ग्रुप में इनकी मीटिंग होगी बार बार और ये डिसाइड करेंगे कि प्राइस बढ़ाना है कि कम करना है, और ये इस तरीके से मार्केट को चलाएंगे कि कोई नया प्लेयर इसमें ना आ जाए, ठीक है। और ऐसे ग्रुप को क्या कहते हैं, कार्टल कहते हैं। तो अगर मान लो ऐसे कार्टल बन चुके हैं तो नए प्लेयर के लिए वैसे ही मुश्किल हो जाएगा एंट्री करना इस मार्केट में। तो oligopoly में आपने याद रखना है कि यहाँ पे एंट्री में काफ़ी बैरियर होता है, ठीक है। अब oligopoly का ही एक स्पेशल फॉर्म होता है जिसे हम duopoly कहते हैं। तो देखो डुओ जहाँ पे भी आ गया, डुओ का मतलब क्या होता है, दो चीज़ें, ठीक है। तो अगर कोई ऐसा मार्केट है जिसको सिर्फ दो प्लेयर बहुत ही बड़े लेवल पे डोमिनेट कर रहे हैं उसको कहेंगे duopoly. एग्जाम्पल क्या हो सकता है? पेप्सी और कोका कोला। ठीक है, तो ये तो काफ़ी आसान है। लास्ट हम देखते हैं monopsony क्या होता है। Monopsony, तो monopsony का सिंपल सा मतलब होता है जहाँ पे सिंगल बायर हो। ठीक है, जहाँ पे सिंगल बायर हो। इससे पहले हम क्या देख रहे थे, हम सेलर के कॉन्टेक्स्ट में देख रहे थे, यहाँ पे हम देखेंगे बायर के कॉन्टेक्स्ट में। तो monopsony क्या होता है, जहाँ पे एक ही बायर है। एग्जाम्पल क्या कंसिडर कर सकते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट इकलौती बायर है, किसके लिए? डोमेस्टिक डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के लिए। ठीक है, तो डिफेंस के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसकी जो सोल जो कंज्यूमर है वो कौन है? सेंट्रल गवर्नमेंट है। तो ये कुछ मार्केट के फॉर्म्स थे। सो I hope कि ये लेक्चर आपको समझ आया होगा। Thank you for watching, keep learning, keep growing. जय हिंद।